निया शर्मा को आखेर दिव्या का गेम देखकर यूं डर क्यूं लगा? क्यूं वो ये बोलती हुई नजराएं की दिव्या गरिवाल एक बहुत ही भैतरीन प्लियर है गेम के लिए और उनका गेम देखकर उनको बहुत डर लगा क्योंकि दिव्या को आक्चुली पता है कि कब कहां कैसे क्या बोलना है and she is the perfect player for the game दरसल निया शर्मा जो है घर में एंटर कर चुकी है wildcard contestant के तौर पर और जब प्रतीक सहचपाल से वो बात करें थी तब उन्होंने ये बात reveal की कि उन्हें किस तरीके से दिव्या का गेम बहुत पसंद भी आ रहा है तो कहीं न कहीं उनका गेम देखकर डर भी लग रहा है उन्होंने बताया कि जैसे ही दिव्या फर्स वीक के अंदर ही एंटर की और जिस तरीके से उन्होंने अपना गेम ओपन करना शुरू किया वो उनका गेम देखकर काफी डर गई थी because दिव्या exactly knows how to handle things in the house उनको पता है कि किस चीज को कहां पर कैसे मुद्दा बनाना है किस को कैसे handle करना है किस के बारे में क्या भोलना है कहां कैसे चीजों को sort करना है and she has seen this outside the house as a viewer वो दिव्या के गेम को बहुत पसंद कर रही थी in fact उन्होंने बताया कि बहार भी audiences भी जो है वो दिव्या के गेम को बहुत पसंद कर रही है and she would really like to bond with her क्योंकि दिव्या के साथ उनका एक ऐसा connection बन पाएगा जिसको वो बाहर से ही feel कर पा रही थी आपको बता दे कि दिव्या ग्रिवाल का भी घर में कोई भी connection नहीं है and Nia can be a good connection for दिव्या ग्रिवाल only अगर दिव्या जो है निया के साथ एक bond बना पाती है वहीं दिव्या भी निया की खूब तारीफे करती हुई नजर आ रही थी जब kitchen area में वो उनके साथ interact कर रही थी और कह रही थी कि उन्होंने जो है दिव्या नहीं आने की निया के खत्रो के खिलाडी के सीजन को देखा भी है और निया को बहुत appreciate भी किया है क्योंकि जिस तरीके से निया जो है उस शो में नजर आ रही थी जिस तरीके से सारे stunts कर रही थी she was smashing, she was amazing और कही ना कहीं उन से जो है inspiration लेके दिव्या stunts या game में टास्क वगेरा perform करेंगी और अभी भी जैसे उन दोनों के अगर connection बनता है जोड़ी बनती है तो दिव्या को लगता है कि वो निया के साथ बहुत ही भैतरी connection बना पाएंगी so let us see कि इन दोनों का connection बन पाता है कि नहीं निया जो है दिव्या को player तो अच्छा मानती है लेकिन connection बनाएंगी या फिर नहीं ये रहेगी देखने वाली बात और आप सभी को क्या कहना है इसके बारे में क्या निया का connection बनता हुआ देखना चाहते हैं आप दिव्या के साथ जल्दी से लिख दीजिए उसके बारे में comment section में बाकिया में चानल के साथ जुड़े रहे हैं और भी खबरे हैं लगाता रहसी ही आप तक पहुंचाते रहेंगे